इसे हो एक छोटा सा एक message देना था Civil Engineering गुरकुल वाले students को guys आप सब के लिए मैंने WhatsApp गुरूप बना दिया है means Civil Engineering गुरूप का structures का separate और BIM का separate WhatsApp गुरूप बना दिया है so जो भी students Civil Engineering गुरूप में ज्वाइन किये हैं मुझे WhatsApp पर हाय करके बोल देना so that कि मैं आपको फटब फट टाइज कर दूँ means group कर लिंग आपको दे दूँ का आप group join कर लिजेगा क्योंकि कल हम लोग meeting करने वाले है means कल हम लोग discuss करने वाले कि क्या क्या और कैसे कैसे करना है so आज admission close कर रहे हैं और क्योंकि कल से हमें study materials आपको share करने और दूसरी बात ही है guys अभी एक structures में seat बची हुई है और beam में दो seat बची हुई है so जो भी अभी message किये थे और उनके पास अभी उन्होंने क्या बोलते है registration नहीं किया है तो please contact करके कर लेना structures में एक ही बची हुई, beam में दो seat बची हुई है so that कि आज admission close हो जाएगा और कल से हम लोग meeting start करेंगे और पड़सों में आप एक-एक individual person से समझूँगा कि किसको कितना आता है और कितना काम करना पड़ेगा और proper जो batch चलेगी वो 20 से चलेगी आप सबको पता ही है जिसमें से structure को जो timing दिया गया है वो timing दिया गया है 7 to 8.30 और जो BIM का batch को timing दिया गया है वो दिया गया है 8.30 to 10 और उसके बाद 10 से साठे 10 extra जो doubt lecture अब तक का हम लोग का चलता आया था वो doubt lecture 10 से साठे 10 चलेगा तो उसको भी आप join कर सकते हो और उसमें भी आकर पुछ सकते हो प्लस किसी को कुछ और जानकारी चाहिए तो आप मुझे WhatsApp कर सकते हो 9792621121 Don't forget जो new registration कर रखा है ग्रूप में आ जाओ मैं वैसे तो सबको message कर दिया हूँ सब कुछ लग जाएगा चलिए मिलते हैं आपसे कल के meetings में और thank you so much for trust सबसे पहली बात तो जो मेरी पहली बैच है मेरे लिए बहुत special है क्योंकि आप सबने बिना result देखे सिर्फ मेरे trust पे आप सब मेरे पास आया हो इसलिए मैं इतनी मेहनत करूँगा इतनी मेहनत करूँगा कि जितना जादा हो सके उससे 10% जादा ही करने का प्रयास करूँगा thank you so much guys thank you so much मुझे बिलीब नहीं था इतना जादा support मिलेगा मेरे नए काम के लिए बट आप लोगों ने किया है सो मैं result आपके सामने दिखाऊँगा कितना बहतर हो सकता है